इस वीडियो में हमें मानव के जनन तंत्र को पढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले इसमें ये बताया गया है कि जनन सभी जीवधारियों में पाए जाने वाला एक अति महत्वपूर्ण तंत्र है। जितने भी सजीव हैं वो जनन की क्रिया करते हैं और जनन के द्वारा ही संतान उत्पन्न उत्पन्न करते हैं। संतान उत्पन्न होने से उस जीव का वंश बना रहता है, जिससे एक जीव अपने जैसी संतान उत्पन्न करता है। तो यहाँ पर यह जनन की परिभाषा है कि जनन क्या है, जनन किसे कहते हैं। तो जनन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जीव अपनी जैसी संतति उत्पन्न करता है और अपने वंश को बनाए रखने के लिए। फिर आगे इसमें बता रहा है, मानव में लैंगिक जनन पाया जाता है। देखिए, जनन जो है वो मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, अलैंगिक और लैंगिक। अलैंगिक जनन का मतलब ये है जिसमें लैंगिक अंग भाग नहीं लें, और लैंगिक जनन का मतलब ये है जिसमें लैंगिक अंग भाग लें। तो यहाँ पर मनुष्य की बात की जा रही है, तो मनुष्य में लैंगिक जनन पाया जाता है। यह द्विलिंगी प्रजनन प्रक्रिया है, यानी कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों यहाँ पर जो है काम आएंगे। तो ये द्विलिंगी प्रजनन प्रक्रिया कहलाती है, जिसमें नरयुग्मक के तौर पर शुक्राणुओं का निर्माण करते हैं और मादा युग्मक जो है वो अंडों का निर्माण करती हैं। ठीक है, पुरुष के अंदर जो नरयुग्मक है वो शुक्राणु बनते हैं और मादा के अंदर मादा युग्मक अंडाणु बनते हैं। ठीक है, शुक्राणु तथा अंडाणु के निषेचन से युग्मनज का निर्माण होता है। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, यहाँ से एक नंबर का छोटा क्वेश्चन कि युग्मनज क्या है या युग्मनज किसे कहते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, शुक्राणु और अंडाणु के निषेचन से बनने वाली संरचना युग्मनज कहलाती है। देखिए, नर के शुक्राणु और मादा के अंडाणु, तो नर के जो बहुत सारे शुक्राणु जो हैं उनमें से केवल एक शुक्राणु और मादा के एक अंडाणु से संलयन करेगा, जुड़ जाएगा, और अंडाणु और शुक्राणु आपस में जब जुड़ेंगे तो उससे निषेचन कहते हैं। अंडाणु और शुक्राणु के संलयन को ही क्या कहते हैं, निषेचन कहा जाता है। ठीक है, तो एक परिभाषा यहाँ निषेचन की बनती है कि निषेचन क्या है या निषेचन किसे कहते हैं। तो ये अपन आगे दोबारा भी देख लेंगे, आगे आएगा इसी टॉपिक में। जो आगे चल करके नया जीव का निर्माण करता है, जो जायगोट बना है, युग्मनज बना है, इस ये युग्मनज विकास करेगा और नया जीव बना लेगा। तो इसके विकास के विभिन्न चरण हैं, वो अपन आगे पढ़ेंगे। आगे देखते हैं। पहले इसमें लैंगिक जनन हेतु इसके लिए उत्तरदायी जनन कोशिकाओं का विकास एक विशेष अवधि जिसे यौवनारंभ कहा जाता है। देखिए, मनुष्य की बात करें तो छोटा शिशु जो है वो संतान उत्पन्न नहीं कर सकता, क्योंकि उसके अंदर अभी जो लैंगिक अंग है उनका विकास नहीं हुआ है। तो जो लैंगिक अंग है उनका, उनके अंदर जनन कोशिकाएँ होती हैं। लैंगिक अंगों के अंदर क्या होती हैं? जनन कोशिकाएँ। तो ये जनन कोशिकाएँ जो है एक विशेष आयु पर ही परिपक्व होती हैं, विशेष आयु पर ही ये युग्मक बनाना शुरू करती हैं। तो उस अवस्था को, उस आयु को यौवनारंभ कहा जाता है। यौवन प्लस आरंभ, ठीक है ना, यौवनावस्था या युवावस्था, ठीक है ना, उसी से नाम पड़ा युवावस्था, तो इसे यौवनारंभ अवस्था भी कहा जाता है। इस अवस्था में क्या होता है? इस अवस्था में लैंगिक विकास होने लगते हैं। जैसे लड़कों के अंदर जो यौवनारंभ के लक्षण है वो है आवाज का भारी होना, दाढ़ी मूछ आना, कांख व जननांग क्षेत्रों में बालों का आना, त्वचा तेलीय होना। ये तो लड़कों के लक्षण हो गए। कब? जब यौनारंभ अवस्था आती है, ठीक है। फिर दूसरा इसमें है लड़कियों के अंदर क्या होता है इसके लक्षण। इन लक्षणों को अपन गौण द्वितीयक लक्षण भी कहते हैं, ठीक है। द्वितीय गौण लैंगिक लक्षण क्या कहते हैं इनको? द्वितीयक गौण लैंगिक लक्षण भी कहा जाता है। तो लड़कियों में स्तन का बनना और आकार में वृद्धि होना इसका लक्षण है, त्वचा का तेलीय होना और जननांग क्षेत्रों में बालों का आना और रजोधर्म का शुरू होना। रजोधर्म यानी कि जो पीरियड्स है अट्ठाईस दिन के अंतराल के ऊपर जो रक्त स्राव होता है वो रजोधर्म कहलाता है, ये शुरू हो जाता है। आदि यौनारंभ के लक्षण है ये लड़कियों के अंदर है। अब लड़कियों के अंदर ये अवस्था कब आती है? लड़कियों में यौनारंभ अवस्था 12 से 14 वर्ष की उम्र में होती है, यानी कि जब लड़कियां 12 से 14 वर्ष की आयु प्राप्त कर लेती हैं उस दौरान ये लक्षण प्रकट होते हैं और उसे ही यौनारंभ अवस्था कहा जाता है। और लड़कों में लड़कों में यह अवस्था 13 से 15 वर्ष की उम्र में होती है, ठीक है। लैंगिक परिपक्वता यानी कि जो लैंगिक अंग है वो पूर्ण रूप से परिपक्व कब हो जाएंगे? 18 से 19 वर्ष की आयु पर पूर्ण हो जाती है। यानी कि ये जितने भी अपने अंग है, जनन अंग है, नर या मादा जनन अंग, ये 18 से 19 वर्ष की आयु तक बिल्कुल परिपक्व हो जाते हैं, मेच्योर हो जाते हैं, जनन करने के लिए तैयार हो जाते हैं। इस अवधि में मनुष्य की संवेदनाओं एवं उसके बौद्धिक व मानसिक स्तर में परिवर्तन आता है। देखिएगा इस समय 18 से 19 साल की आयु तक जो बच्चा है वो बाल्यावस्था से किशोर अवस्था में आ गया है, ठीक है, और किशोर से फिर वो युवा अवस्था में जा रहा है। तो ये किशोर अवस्था ही एक प्रकार से यौनारंभ अवस्था है और किशोर अवस्था के अगली अवस्था जो है वो है युवा अवस्था। तो इस समय उस बालक या बालिका की जो विचार है, जो उसकी संवेदनाएं हैं ना, उसका जो मानसिक स्तर है, उसमें बहुत सारे बदलाव आते हैं।
यौनारंभ से लैंगिक परिपक्वता तक आए परिवर्तनों के मूल में विभिन्न हार्मोन का स्त्रावण होता है। अब ये परिवर्तन क्यों आए, उसके शारीरिक जो लक्षण है, अभी अपने पढ़ा आवाज का भारी होना है ना, लड़कों के अंदर आवाज का भारी होना, तो ये लक्षण क्यों आए हैं? क्योंकि उस समय हार्मोन्स जो है वो बनना शुरू होते हैं। और ये हार्मोन कौन से हार्मोन? जनन हार्मोन, ठीक है, जनन हार्मोन बनने शुरू होते हैं। कौन कौन से देखिए, जैसे मानव के अपन नर की बात करें, यानी पुरुष के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बहुत इंपॉर्टेंट है। पुरुष के अंदर जो अभी अपने गौण द्वितीयक लैंगिक लक्षण पढ़े थे, दाढ़ी मूछ का आना, आवाज भारी होना, ये सारे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन लक्षण जो हार्मोन है उसके बनने के कारण ही ये लक्षण प्रकट होते हैं। इसी प्रकार से स्त्रियों में दो हार्मोन बनेंगे, स्त्रियों में दो बनते हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन जो है इसका निर्माण होता है, जिसके कारण स्त्रियों के जो गौण द्वितीयक लैंगिक लक्षण है वो प्रकट होते हैं। यहाँ हम इस वीडियो में नर जनन तंत्र की विस्तार से बात करेंगे। देखिए एग्जाम के अंदर जो मैंने बताया था, यहाँ एक बड़ा क्वेश्चन बनता है जो थ्री प्लस टू यानी कि तीन नंबर का तो वर्णन करना आएगा और दो नंबर उसका नामांकित चित्र का आएगा। तो एग्जाम में आ सकता है कि मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए, ठीक है। तो सचित्र यानी चित्र तो दो नंबर का अपन को डायग्राम बनाना पड़ेगा और तीन नंबर का इसका वर्णन कि नर जनन तंत्र के कौन कौन से भाग है वो अपन यहाँ समझेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। नर जनन अंगों को प्राथमिक और द्वितीयक लैंगिक अंगों में बांटा गया है, यानी कि नर जनन के दो भाग कर दिए, प्राथमिक लैंगिक अंग और द्वितीयक लैंगिक अंग। प्राथमिक में क्या आते हैं? प्राथमिक में जो है ये वर्षण, ठीक है, वर्षण जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये भाग, ये वर्षण है, ये नर के प्राथमिक लैंगिक अंग कहलाते हैं, ठीक है, जो कि नर के अंदर एक जोड़ी पाए जाते हैं उदर गुहा के बाहर, ठीक। ये जो गोल संरचनाएं हैं ये इसके वर्षण कहलाते हैं। तो चलिए अपन फिर आगे बात करते हैं प्राथमिक लैंगिक अंग की विस्तार से, यानी कि वर्षण के बारे में बताएंगे। ये वे ये छोटे अंग होते हैं, यानी बिल्कुल छोटी संरचनाएं हैं जो या तो लैंगिक कोशिकाओं या युग्मकों का निर्माण करते हैं। देखिए अभी अपन ने बात की थी नर युग्मक जो बनेंगे, नर युग्मक का नाम है शुक्राणु, वो शुक्राणु कहाँ बनेंगे? इन वर्षण में बनेंगे, यहीं बनेंगे, ठीक है। नर युग्मक और शुक्राणु निर्माण यहाँ वर्षण कोशिकाओं में होता है। साथ ही ये कुछ हार्मोन का स्रावण भी करते हैं। जो हार्मोन अभी अपन ने पढ़ा था, कौन सा हार्मोन? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी इन वर्षण की कोशिकाओं में ही बनता है, ठीक है। यानी कि वर्षण के अंदर मुख्य रूप से दो प्रकार की कोशिकाएं हैं, ऐसी कोशिकाएं जो हार्मोन बनाएंगी और एक कोशिकाएं जो नरयुग्मक बनाएंगी, नरयुग्मक यानी कि शुक्राणु बनाएंगी।
ये अंग जनद अंग कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जनद कहलाते हैं। नर में जनद अंग क्या है? वर्षण, ठीक है। तथा नर जनन कोशिका शुक्राणु का निर्माण करने के लिए उत्तरदायी होती है। नर जनन कोशिका से शुक्राणु का निर्माण होगा। शुक्राणु क्या है? नर युग्मक है। शुक्राणु बोल दीजिए या नर युग्मक, एक ही बात है। यह उदर गुहा के बाहर वर्षण कोश में उपस्थित होता है, यानी कि वर्षण कहाँ होते हैं? जो एक जोड़ी वर्षण है, ये बाहर जो आपको दिख रही है ये त्वचा, ठीक है ना, इसे अपन कहते हैं वर्षण कोश, ठीक। अंदर जो है ये गोल संरचना, ये वर्षण, और जहाँ बाहर जो त्वचा से बनी हुई जो संरचना है वो वर्षण कोश कहलाती है। तो वर्षण कहाँ स्थित होते हैं? वर्षण कोश के अंदर स्थित होते हैं। और ये कहाँ होते हैं? उदर गुहा के बाहर। उदर गुहा यानी कि पेट के बाहर नीचे की तरफ अपने दो दोनों पैर हैं वहां उनके मध्य में स्थित होते हैं। फिर आगे इसमें बता रहा है वर्षण के दो भाग होते हैं। प्रथम जो शुक्राणु का निर्माण करेंगे, यानी कि ऐसी कोशिकाएं जो केवल शुक्राणु का निर्माण करती हैं, शुक्राणु यानी कि नर युग्मक का निर्माण करती हैं। तथा दूसरी जो कोशिकाएं हैं वो क्या है? वो अंतःस्रावी ग्रंथि के तौर पर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का स्रावण करती हैं, ठीक है ना। यानी कि वर्षण के द्वारा दो चीजों का निर्माण होगा, एक तो शुक्राणु नर युग्मक का निर्माण और दूसरा टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का निर्माण, ठीक है। ये तो अपनी बात हुई प्राथमिक अंग की, ठीक है। अभी ऊपर पढ़ा था प्राथमिक अंग, वर्षण जो है ये प्राथमिक अंग है, इनकी बात कर ली अपन ने। अब द्वितीयक अंग और जो अंग इसमें काम आते हैं वो अपन पढ़ेंगे, और कौन कौन से अंग है वो देखिए अपन देखते हैं, उन्हें द्वितीयक अंग कहते हैं। तो एक छोटा नंबर, एक नंबर का क्वेश्चन बन जाता है कि नर के प्राथमिक लैंगिक अंग का नाम लिखिए, या नर का प्राथमिक लैंगिक अंग कौन सा है, तो आंसर क्या होगा? वर्षण, ठीक है ना। वर्षण क्या होता है? नर का प्राथमिक लैंगिक अंग है, बाकी और द्वितीयक लैंगिक अंग कहलाते हैं। प्राथमिक लैंगिक अंगों के अलावा जो भी अंग जनन तंत्र में काम करते हैं वो द्वितीयक अंग कहलाएंगे, ठीक है ना। अब द्वितीयक अंग कौन कौन से हैं तो देखिए अपन देखते हैं। वर्षण कोश, अभी अपन ने बात की थी डायग्राम में, देखिएगा यहाँ पर ये जो वर्षण है ये तो प्राथमिक लैंगिक अंग है, और ये वर्षण कोश जो है इसके बाहर तो त्वचा, ये वर्षण कोश कहलाता है, जो कि द्वितीयक लैंगिक अंग है। अब देखिए क्या लिखा है इसमें, वर्षण कोश वर्षण को स्थिर रखने के लिए आवश्यक है। शुक्राणु निर्माण हेतु शरीर से कम तापमान की आवश्यकता होती है। देखिए अपने यहाँ वर्षण के अंदर क्या बन रहे हैं? शुक्राणु बन रहे हैं। तो ये हमारे शरीर का तापमान कितना है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। कितना है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। लेकिन जो वर्षण का निर्माण होता है उसके लिए तापमान सैंतीस डिग्री से दो या तीन डिग्री सेल्सियस कम चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए वर्षण जो है हमारे बाहर पाए जाते हैं, उदर गुहा में नीचे यहाँ पर बाहर की तरफ वर्षण कोश में पाए जाते हैं, ठीक है। यदि क्वेश्चन बनता है कि नर के अंदर मनुष्य की बात की जाए, मनुष्य में वर्षण जो है वो शरीर से बाहर क्यों होते हैं? क्योंकि वर्षण के द्वारा शुक्राणु का निर्माण होता है और शुक्राणुओं का निर्माण के लिए तापमान शरीर के तापमान से कम होना चाहिए, ठीक है, इसलिए ये बाहर पाए जाते हैं। कुछ जंतुओं के अंदर ये वर्षण शरीर के अंदर भी हो सकते हैं, जैसे हाथी है, नर जो हाथी है उसमें वर्षण शरीर के अंदर ही पाए जाते हैं। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं शुक्राणु निर्माण के लिए कम तापमान की आवश्यकता होती है, ठीक है। वर्षण कोश ताप नियंत्रण यंत्र के तौर पर काम करता है तथा यहाँ पर तापमान शरीर के अन्य अंगों से कम होता है।
चलिए फिर अपन बात करेंगे शुक्रवाहिनी। शुक्रवाहिनी जैसा नाम ही क्या, वाहिनी मानी नलिकाएं, ठीक है। अब देखिए समझते हैं, ये जो वृषण है यहाँ पर क्या बन गया, शुक्राणु बन गए, ठीक है ना, यानी कि नरयुग्मक बन गए। अब नरयुग्मक यहाँ बनते तो हैं, लेकिन ये यहाँ इस नलिका से, ये जो नलिका जा रही है ये शुक्रवाहिनी है, ये इस नलिका से ये कहाँ जा करके अपना शुक्राणु को यहाँ शुक्राशय के अंदर इकट्ठा कर देंगी, ठीक है। वृषण के अंदर शुक्राणु का निर्माण होता है, ये शुक्राणु इस शुक्रवाहिनी नलिका के द्वारा कहाँ पहुंच जाएंगे, शुक्राशय के अंदर पहुंच जाएंगे। शुक्राशय के अंदर शुक्राणु एकत्रित हो जाते हैं, ठीक। तो क्या लिखा देखो, शुक्राणु शुक्राशय तक पहुंचने के लिए शुक्रवाहिनी की सहायता लेता है, यानी कि शुक्राणु यहां से वृषण से शुक्राशय तक पहुंचने के लिए किसके द्वारा पहुंचा, इस शुक्रवाहिनी के द्वारा पहुंचा, ठीक है। शुक्रवाहिनी मूत्र नलिका के साथ एक संयुक्त नली बनाती है। आगे देखिए क्या बता रहा है, शुक्रवाहिनी जो यहाँ देखिए, यहाँ ये जो शुक्र शुक्राशय है और ये मूत्राशय है, जहां मूत्र एकत्रित होता है। तो यहाँ जो नलिका है ये शुक्राशय से नलिका आ रही है और ये मूत्राशय से नलिका आ रही है, ये दोनों एक नलिकाएं संयुक्त नलिका बना लेती हैं आगे जाकर के, ठीक है। संयुक्त यानी कि एक ही नलिका, दो नलिकाएं आपस में जुड़ गई और दोनों एक हो जाती हैं। अतः शुक्राणु तथा मूत्र दोनों समान मार्ग से प्रवाहित होते हैं, ठीक है। सामान्य अवस्था में मूत्र यहाँ से, मूत्राशय से, ये मूत्राशय जो है, मूत्राशय से मूत्र का उत्सर्जन कर दिया जाएगा और उत्तेजित अवस्था के अंदर उत्तेजना के समय शुक्राशय से शुक्राणु का उत्सर्जन कर दिया जाता है। अतः शुक्राणु में मूत्र दोनों के लिए समान एक ही मार्ग होता है। यह वाहिका शुक्राशय के साथ मिलकर के संकलन वाहिनी बनाती है, यानी कि यह शुक्राशय के साथ में मिलकर के क्या बनाती है, इसको संकलन वाहिनी कहते हैं। क्या कहते हैं यहाँ इस समय, इसको संकलन वाहिनी के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। इस वाहिनी को संकलन वाहिनी कहते हैं। अगला है शुक्राशय। शुक्राशय ये भाग जहां पर शुक्राणु एकत्रित होते हैं, इकट्ठा होते हैं, संग्रहित होते हैं। शुक्रवाहिनी शुक्राणु संग्रहण के लिए एक थैली जैसी संरचना है, देखिएगा यहाँ पर थैली जैसी संरचना जिसे शुक्राशय कहते हैं, में खुलती है, ठीक है ना। शुक्रवाहिनी यहाँ करके खुलती है, कहाँ, शुक्राशय के अंदर। शुक्राशय एक तरल पदार्थ का निर्माण करता है। अब देखिए यहाँ पर शुक्राणु तो आ गए, लेकिन उन शुक्राणुओं का पोषण करने के लिए, है ना, उनकी गतिशीलता के लिए यहाँ पर इसके लिए अन्य पदार्थ भी इसमें मिलाए जाते हैं। इसलिए यहाँ पर उस समय जिसमें अन्य पदार्थ मिल जाते हैं तो उसे अपन वीर्य कहते हैं। क्या कहते हैं, शुक्राशय एक तरल पदार्थ का निर्माण करता है जो वीर्य निर्माण में मदद करता है। साथ ही तरल पदार्थ शुक्राणुओं को ऊर्जा व गति प्रदान करता है, यानी कि ये शुक्राणु नष्ट नहीं हो जाए, ऊर्जाशील बने रहे, इनको एनर्जी मिलती रहे, इसलिए ये तरल पदार्थ जो है वीर्य से पोषण लेते रहेंगे। फिर है एक ग्रंथि है, इसका नाम है प्रोस्टेट ग्रंथि। देखिए ये जो ये आपको दिख रही है ना, ये ये ग्रंथि है, ठीक है ना, ये प्रोस्टेट ग्रंथि, ये लिखा हुआ नाम प्रोस्टेट ग्रंथि। प्रोस्टेट ग्रंथि में क्या लिखा है, ये अखरोट के आकार की एक बहिस्रावी ग्रंथि है, यानी कि ये हार्मोन नहीं बनाती। हार्मोन कौन सी ग्रंथि बनाती है, अंतःस्रावी ग्रंथि बनाती है। और ये कैसी है, बहिस्रावी ग्रंथि है।
जो एक तरल पदार्थ का निर्माण या उत्सर्जन करती है। यह तरल वीर्य का भाग बनता है और शुक्राणुओं को गति प्रदान करता है। देखिएगा, जब शुक्राशय से शुक्राणु छोड़े जाएंगे तो यहाँ से इस नलिका से होते हुए शुक्राणु यहाँ मूत्र मार्ग में प्रवेश करेंगे, मूत्र जनन मार्ग में प्रवेश करेंगे। तो ये जो प्रोस्टेट ग्रंथि है ये अपने तरल पदार्थों को भी यहाँ इस नलिका में छोड़ देती है, जिससे ये जो शुक्राणु है उनकी गतिशीलता बनी रहती है। अगला है मूत्र मार्ग। देखिए यहाँ अपन डायग्राम में देखें तो ये जो मूत्र मार्ग आपको दिखाई दे रहा है, ये भाग मूत्र और जनन मार्ग दोनों का संयुक्त मार्ग है, एक ही मार्ग है, इसलिए इसको मूत्र जनन मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। यह एक पेशी नलिका है जो मूत्राशय से निकलकर संकलन वाहिनी से मिलकर मूत्र जनन नलिका बनाती है। इसमें से होकर मूत्र, शुक्राणु, प्रोस्टेट ग्रंथि आदि के स्राव बाहर निकलते हैं। यह नलिका शिशन से गुजरकर मूत्रजनन छिद्र, जो बाहर जो छिद्र है उसे मूत्रजनन छिद्र कहते हैं, के द्वारा बाहर निकलती है। फिर अगला है शिशन। शिशन यानी कि जो अंतिम भाग है, ठीक है, ये भाग शिशन कहलाता है जो बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ शिशन में लिखा है, यह एक बेलनाकार अंग है जो वृषण कोश के बीच लटकता रहता है तथा उत्थानशील मैथुनांग है। ठीक है, सामान्य अवस्था में यह छोटा एवं शिथिल होता है, परंतु मूत्र विसर्जन के समय तथा मूत्र विसर्जन के समय के काम आता है। सामान्य अवस्था में तो अपन मूत्र मार्ग का यह काम करता है, परंतु मैथुन के समय यह उन्नत अवस्था में आकर वीर्य यानी कि शुक्राणु को मादा जननांग के अंदर पहुंचाने का कार्य करता है। तो इस प्रकार से हमने नर के जो भाग हैं, नर जनन तंत्र के चित्र के बारे में और नर, नर जनन तंत्र की जो संरचना है, ठीक है, कि इसके कौन कौन से भाग हैं, प्राथमिक और द्वितीयक, इनके बारे में समझा। फिर अपन बात करते हैं मादा जनन तंत्र की। मादा यानी कि स्त्रियों में, महिलाओं में जो जनन तंत्र है उसकी बात करेंगे। स्त्रियों में जनन तंत्र को भी प्राथमिक और द्वितीयक दो लैंगिक भागों में बांटा गया है। ठीक है, तो प्राथमिक जो स्त्रियों के लैंगिक अंग है वो है अंडाशय। देखिए ये जो भाग आपको दिखाई दे रहा है ये अंडाशय वाला भाग है ना। एक जोड़ी अंडाशय होते हैं, एक दाईं तरफ एक बाईं तरफ, जो कि उदर गुहा में पेट में होते हैं। ठीक है, तो पहले अपन बात करेंगे प्राथमिक लैंगिक अंग की, फिर करेंगे द्वितीयक लैंगिक अंग की। अंडाशय के अलावा जो बच गए वो सारे द्वितीयक लैंगिक अंग हैं। चलिए अपन बात करते हैं पहले प्राथमिक जनन अंग की। महिलाओं में महिलाओं में प्राथमिक लैंगिक अंग के तौर पर एक जोड़ी अंडाशय पाए जाते हैं, जो कि अभी अपने ऊपर देखा था। और अंडाशय के प्रमुख दो कार्य हैं। प्रथम तो क्या है, यानी कि इसके जो जनन कोशिकाएं हैं वो अंडाणु का निर्माण करेंगी। अंडाणु यानी कि मादा युग्मक।
ठीक है, द्वितीय क्या करती हैं? अंतःस्रावी ग्रंथि के तौर पर काम करती हैं और दो हार्मोन बनाती हैं। कौन कौन से? एस्ट्रोजन हार्मोन और प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन। ठीक है, दोनों अंडाशय उदर गुहा में, उदर गुहा यानी पेट में, वृक्कों, ये वृक्क है, ठीक है, वृक्क यानी कि किडनी के नीचे श्रोणी भाग, श्रोणी भाग कौन सी? जहां अपन अपनी पेटी बांधते हैं, बेल्ट बांधते हैं, ठीक है, वो भाग श्रोणी भाग कहलाता है। में गर्भाशय के दोनों ओर उपस्थित होते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो बीच वाला भाग है, ये पूरा, ये क्या है? ये गर्भाशय है, ठीक है ना। तो ये गर्भाशय के इधर है एक अंडाशय और एक अंडाशय इधर है, तो दोनों तरफ है। फिर आगे, प्रत्येक अंडाशय में असंख्य विशिष्ट संरचनाएं जिन्हें अंडाशय पुटिकाएं कहा जाता है पाई जाती हैं और ये पुटिकाएं अंडाणुओं का निर्माण करती हैं। देखिए समझते हैं इसको। यहाँ पर ये जो अंडाशय है इसके अंदर छोटी छोटी पुटिकाएं इस प्रकार से पाई जाती हैं और ये पुटिकाएं जो हैं ये क्या करती हैं? अंडाणु बनाती हैं और ये अंडाणु इस नलिका के अंदर, ये जो नलिका है ना, इस नलिका के अंदर इसको अंडवाहिनी कहते हैं, इस अंडवाहिनी में अंडाणु पहुंच जाता है। ठीक है, निर्माण कहाँ होता है अंडाणुओं का? अंडाशय में। अंडाणु कहाँ बनते हैं? अंडाशय में बनते हैं और इन पुटिकाओं में बनते हैं। ठीक है, चलिए फिर आगे देखते हैं। अंडाणु परिपक्व होने के पश्चात अंडाशय से निकल करके कहाँ पर पहुंच जाएंगे? अंडवाहिनी से होकर गर्भाशय तक पहुंचता है। कहाँ पहुंचता है? गर्भाशय तक। यानी कि ये अंडाणु इन पुटिकाओं में बना, कहाँ पहुंच गया? अंडवाहिनी में। और अंडवाहिनी से देखो ये रहा अंडाणु यहाँ बना रखा है, ये गति करता हुआ यहाँ गर्भाशय की दीवार से यहाँ चिपक जाता है। ठीक है, अंडाशय से स्रावित हार्मोन स्त्रियों में होने वाले लैंगिक परिवर्तन, जिन्हें अपन गौण द्वितीयक लैंगिक लक्षण कहते थे, अभी अपन ने पढ़ा था, ये परिवर्तन होते हैं, अंडाणु के निर्माण आदि कार्यों की मदद करते हैं। अब पढ़ेंगे द्वितीयक अंग। नर की भांति स्त्रियों के प्राथमिक अंगों के अलावा जनन अंगों में मदद करने वाले द्वितीयक लैंगिक अंग भी पाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ से भी छोटा एक क्वेश्चन बनता है कि मादा जनन अंग का प्राथमिक अंग जनन अंग क्या है, तो वो अंडाशय इसका सही आंसर होगा। फिर अपन बात करते हैं द्वितीयक अंगों की, जिसमें अंडवाहिनी। अंडवाहिनी कितनी होती है? दो, एक ये अंडवाहिनी है, ठीक है, और एक इधर ये अंडवाहिनी है। यह एक लंबा कुंडलित नलिकाकार अंग है जो गर्भाशय की दोनों ओर स्थित होता है। देखिए बीच में जो गर्भाशय है, ठीक है ना, इधर और इधर दोनों तरफ है। अंडवाहिनी की नलियां अंडाणुओं को अंडाशय से गर्भाशय तक पहुंचाने का काम करती हैं। देखिए अंडवाहिनी का काम क्या है? जो अंडाशय में जो अंडाणु बना है उस अंडाणु को यहाँ गर्भाशय तक पहुंचाने का काम, ठीक है, अंडवाहिनी करती हैं। यह 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी नलिका होती है तथा उदर गुहा के पीछे तक फैली होती है। यह निषेचन क्रिया के लिए अनुकूल परिस्थितियां बनाने में मदद करती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आपको याद करना है कि महिला में या स्त्रियों में मादा के अंदर निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? अंडवाहिनी में होती है। अब ये निषेचन क्या है? अपन ने ये शुरू करते समय, वीडियो शुरू करते समय बताया था, नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन को, नर युग्मक और मादा युग्मक जहाँ मिलते हैं संलयन को ही निषेचन कहते हैं और निषेचन से ही युग्मनज बनता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये जो भाग है, बाह्य भाग, इसे अपन योनि कहते हैं। नर द्वारा छोड़े गए जो शुक्राणु है वो यहाँ प्रवेश करेंगे। ठीक है, और ये शुक्राणु दोनों अंडवाहिनियों में यहाँ गति करते हुए पहुंच जाते हैं और यहाँ से ये जो अंडाशय से अंडाणु है ये भी अंडवाहिनी में गति करता हुआ यहाँ गर्भाशय की ओर आ रहा है। यानी कि शुक्राणु जो है वो अंदर की तरफ अंडवाहिनी की तरफ जा रहे हैं और अंडाणु जो है वो बाहर इधर गर्भाशय की ओर आ रहा होता है। तो जिस समय ये अंडाणु अंडवाहिनी में होता है उसी समय नर का शुक्राणु और मादा का अंडाणु दोनों संलयन करते हैं, दोनों मिल जाते हैं, इसे ही निषेचन कहते हैं। तो निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? अंडवाहिनी में होती है। कहाँ होती है? इसे अंडवाहिनी में होती है। आगे है गर्भाशय, यानी कि बीच वाला भाग। गर्भाशय उदर के नीचे भाग में मूत्र थैली तथा मलाशय के मध्य स्थित खोखला मांसल अंग है। ये जहां दोनों अंडवाहिनियां संयुक्त होकर एक थैलीनुमा संरचना का निर्माण करती हैं। देखिए ये अंडवाहिनी और ये अंडवाहिनी, दोनों अंडवाहिनी यहाँ पर, ये गर्भाशय वाला भाग। गर्भाशय गिरवा द्वारा योनि में खुलता है, यानी गर्भाशय का बाहर का भाग योनि कहलाता है। गर्भाशय में शुक्राणु द्वारा निषेचित अंड स्थापित हो भ्रूण का विकास करता है। देखिएगा निषेचन की क्रिया कहाँ हुई? इस अंडवाहिनी में। अब निषेचन के बाद में जो युग्मनज बना है, ये युग्मनज गति करता हुआ कहाँ पहुंचेगा? गर्भाशय की दीवार से यहाँ जुड़ जाएगा। अगर मान लीजिए इस अंडवाहिनी के अंदर निषेचन हुआ है तो ये अंडाणु गति करता हुआ यहाँ आएगा और गर्भाशय की दीवार से दीवार से चिपक जाएगा, जुड़ जाएगा और यहीं से इसका भ्रूण का विकास होता है, भ्रूण का, शिशु का विकास होता है, ठीक है, गर्भाशय के अंदर। तो आगे क्या लिखा है? इसका चौड़ा भाग ऊपर की ओर, सकरा भाग नीचे की ओर होता है। गर्भाशय गिरवा द्वारा योनि में खुलता है और गर्भाशय में शुक्राणु द्वारा निषेचित अंड स्थापित होकर के भ्रूण का विकास करता है। जो निषेचित अंडाणु है उससे भ्रूण बनेगा। ठीक है, कहाँ बने, कहाँ निर्माण होता है भ्रूण का विकास, कहाँ होता है? गर्भाशय में होता है। माता और भ्रूण के मध्य स्थापित कड़ी प्लेसेंटा का रोपण भी गर्भाशय में ही होता है। देखिए प्लेसेंटा क्या है, जो भ्रूण है, शिशु है, छोटा मान लीजिए शिशु है, और ये शिशु माता के शरीर से गर्भाशय से इस एक नलिका से जुड़ा होता है। ठीक है, हमारे जो नाभि है, ठीक है, वो नाभि जो है ये यही भाग होती है प्लेसेंटा, जिसे अपन अंग्रेजी में प्लेसेंटा या अपरा कहते हैं, हिंदी में इसको अपरा कहते हैं। तो ये भ्रूण जो है ये माता के शरीर से इस अपरा के द्वारा ही पदार्थों का आदान प्रदान करता है, पोषण लेता है, है ना, आवश्यक पदार्थों को माता के शरीर से अवशोषित करता है, ग्रहण करता है इस अपरा के द्वारा।
फिर आगे लिखा है अंतिम भाग जो है इसका, वो है योनि। योनि कौन सा? जो बाह्य भाग दिखाई दे रहा है, ये योनि है। यह मूत्राशय एवं मलाशय के मध्य स्थित करीब आठ से दस सेंटीमीटर लंबी नाल है, जो स्त्रियों में मैथुन कक्ष के तौर पर कार्य करती है। यानी कि यहाँ से नर के द्वारा छोड़े गए शुक्राणु शरीर के गर्भाशय तक पहुँचते हैं योनि के द्वारा। यह अंग स्त्रियों में रजोधर्मी स्राव, रजोधर्मी स्राव मतलब क्या है? जब मान लीजिए निषेचन की क्रिया नहीं होती है तो ये जो अंडाणु है ये गर्भाशय से तो रोपित हो जाएगा, यानी गर्भाशय की दीवार से चिपक जाएगा, परंतु अगर निषेचन नहीं हुआ है तो यहाँ से ये अंडाणु अलग होता है। जब ये टूटता है तो उस समय रक्त स्राव होता है और ये अंडाणु शरीर से बाहर निकल जाता है। ये प्रक्रिया 28 दिन बाद में दोहराई जाती है, जिसे ही अपन क्या कहते हैं, रजो धर्म कहते हैं। तथा प्रसव के मार्ग का भी कार्य करती है। प्रसव यानी कि संतान उत्पन्न होती है, शिशु जब गर्भाशय से बाहर निकलता है तो वो योनि मार्ग से बाहर निकलता है। योनि में लेक्टोबेसिलस, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बैक्टीरिया पाया जाता है लेक्टोबेसिलस जीवाणु पाया जाता है जो लैक्टिक अम्ल का निर्माण करता है। यहाँ का वातावरण लैक्टिक अम्ल तथा कार्बनिक अम्ल के कारण अम्लीय होता है। अब अपन यहाँ आगे पढ़ेंगे प्रजनन की अवस्थाएँ। प्रजनन की अवस्था कैसे, जैसे पूरा जो युग्मक कैसे बने, है ना, इसको अपने मोस्टली चार भागों में बांट लेते हैं। तो देखिए समझने के लिए इसको आसानी से प्रजनन की जो अवस्थाएँ हैं उसको पहले अपन पढ़ेंगे युग्मक जनन। युग्मक जनन यानी कि युग्मकों का जनन मतलब निर्माण, युग्मक कैसे बने, युग्मक कौन से, नर युग्मक और मादा युग्मक, उनका जनन कैसे हुआ। फिर पढ़ेंगे निषेचन, निषेचन की प्रक्रिया कैसे हुई, अभी अपन ने बात की थी निषेचन के बारे में। फिर विदलन यानी कि जो निषेचन होने से जो युग्मनज बना है वो युग्मनज जो है वो किस प्रकार से विकास करता है, ठीक है ना, और वो भ्रूण बनाता है और भ्रूण का रोपण गर्भाशय से किस प्रकार से चिपकता है, रोपण का मतलब गर्भाशय से चिपकना। और अंतिम पॉइंट पढ़ेंगे प्रसव। प्रसव यानी कि शिशु का माता के शरीर से बाहर आना, ठीक है। तो पहले अपन बात करते हैं प्रजनन की अवस्थाओं में युग्मन, युग्मक जनन, ठीक है। वर्षण, वर्षण यानी कि नर के अंदर जो भाग है वर्षण, तथा अंडाशय, अंडाशय कहाँ है, मादा के अंदर में अगुणित युग्मक, अगुणित का मतलब यानी कि अर्धसूत्री विभाजन होगा। जैसे मनुष्य के अंदर छियालीस गुणसूत्र होते हैं तो वर्षण के अंदर जो अर्धसूत्री विभाजन होगा उससे तेईस गुणसूत्र वाली कोशिका बनेगी, यानी कि शुक्राणु के अंदर जो शुक्राणु बनेगा उसमें तेईस गुणसूत्र होंगे। तो शरीर के अंदर कायिक कोशिका में तो छियालीस गुणसूत्र थे, अर्धसूत्री विभाजन से क्या हुआ, तेईस गुणसूत्र वाला गुणसूत्र वाली कोशिका बनी है। तो ये कोशिका जो जिसमें छियालीस गुणसूत्र है ये तो कहलाती है द्विगुणित कोशिका, और जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है वो कहलाती है अगुणित, ठीक है ना। तो ये कैसी कोशिका है, अगुणित, और ये क्या है, युग्मक है, ठीक है, यानी कि नर युग्मक बन गया, शुक्राणु बन गया। इसी प्रकार से स्त्री के अंदर जो अंडाशय है उस अंडाशय से जो अंडाणु बनेगा वो भी तेईस गुणसूत्र वाला ही होगा, वो भी अगुणित युग्मक होगा, ठीक। का निर्माण की विधि को युग्मक जनन कहते हैं, यानी कि वर्षण के द्वारा शुक्राणुओं का निर्माण और अंडाशय के द्वारा अंडाणुओं का निर्माण ही युग्मक जनन कहलाता है। नर के वर्षण में होने वाली इस क्रिया द्वारा शुक्राणु का निर्माण होता है तथा यह क्रिया शुक्र जनन कहलाती है। शुक्राणु बनेंगे तो शुक्र जनन और मादा के शरीर के अंदर अंडाशय से जो युग्मक बनते हैं उस प्रक्रिया को अंडजनन कहते हैं। ठीक है, अब ये जो अंडाणु शुक्राणु है इन दोनों का निषेचन होगा। निषेचन कहाँ होगा? अभी अपन ने बात की थी, ये जो अंडवाहिनी है, ठीक है ना, यहाँ निषेचन होता है। तो अपन बात करेंगे निषेचन की। मादा में उपस्थित अंडाणु मैथुन के दौरान नर द्वारा छोड़े गए शुक्राणुओं के संपर्क में आते हैं तथा संयुग्मन, संयुग्मन यानी कि जुड़ करके युग्मनज बनाते हैं। ठीक है, और यह प्रक्रिया निषेचन कहलाती है। ठीक, चलिए फिर आगे देखते हैं अपना अगला पॉइंट, विदलन तथा भ्रूण का रोपण। देखिए यहाँ चित्र से समझिए अपन कि यहाँ अंडाशय से जो अंडाणु बना है अंडजनन के द्वारा, ये इस अंडवाहिनी में पहुंच गया और यहाँ नर के द्वारा जो छोटे के शुक्राणु है वो गति करते हुए इस अंडवाहिनी में पहुंचते हैं। तो यहाँ तो निषेचन की क्रिया होगी। अब ये जो निषेचित अंडाणु है ये यहाँ पर जब गर्भाशय की दीवार तक पहुंचता है तो इसकी संरचना में यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में बदलाव आ जाता है, यानी कि विभाजन करना शुरू कर देता है। ये क्या है यहाँ पर युग्मनज है। ये जो युग्मनज है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, ये युग्मनज, इस युग्मनज के अंदर विदलन शुरू हो जाएगा। विदलन यानी कि बदलाव। ये एक कोशिका है तो इसके अंदर एक से दो कोशिकाएं बनेंगी, फिर दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, है ना, सोलह से बत्तीस, इस प्रकार से कोशिकाएं बनती जाएंगी, फिर भ्रूण बनेगा। तो यहाँ पर पहले युग्मक जनन, युग्मनज जो बना है उस युग्मनज के अंदर विदलन होगा। ठीक है, तो अपन उस प्रोसेस को समझेंगे। तो क्या लिखा है यहाँ पर, विदलन। ठीक है, उसके बाद में भ्रूण का रोपण। युग्मनज समसूत्री विभाजन के द्वारा एक संरचना बनाता है जिसे कोरक कहते हैं। क्या कहेंगे इसको? कोरक कहेंगे। ठीक है, तत्पश्चात कोरक गर्भाशय की अंत स्तर में जाकर स्थापित हो जाता है, गर्भाशय की दीवार से चिपक जाता है, जुड़ जाता है। यह प्रक्रिया भ्रूण का रोपण कहलाती है, यानी कि भ्रूण जो है वो रोपित हो गया, कहाँ? गर्भाशय की दीवार से चिपक गया। ठीक है, और वो जब गर्भाशय की दीवार से चिपकता है तो वहां पर एक प्लेसेंटा जिसे अपरा कहते हैं, उसके द्वारा माता के शरीर से पोषण प्राप्त करता रहेगा। और अंतिम जो पॉइंट है वो है प्रसव। प्रसव जो भ्रूण है, भ्रूण का विकास होगा और माता के शरीर के अंदर गर्भाशय में जो शिशु बन जाता है वो शिशु जब पूर्ण विकसित हो जाएगा तो शरीर से बाहर निकलता है, तो शरीर से बाहर आने की प्रक्रिया प्रसव कहलाती है। तो क्या लिखा है इसमें, भ्रूण रोपण के पश्चात भ्रूणीय विकास की विभिन्न अवस्थाओं से गुजरता है, यानी कि भ्रूण के अंदर अंग बनने शुरू होते हैं, धीरे धीरे आंखें बनती हैं, है ना, हृदय स्पंदन शुरू होता है, तो उसके अंदर अंग बनने शुरू होते हैं, तो विभिन्न अवस्थाएं होती हैं। और गर्भाश गर्भस्थ शिशु, जो गर्भाशय में जो शिशु है, का पूर्ण विकास होने पर बच्चा जन्म लेता है और शिशु जन्म की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, प्रसव कहलाती है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर मानव के नरजनन तंत्र और मादा जनन तंत्र के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त की, जहां से बड़ा क्वेश्चन बन सकता है। अपने यहाँ पर पांच नंबर का क्वेश्चन बनता है। धन्यवाद।